Nitish Kumar के एक बार फिर पलटने की खबर के बीच आरजेडी ने अपना खेल शुरू कर दिया है। अंदर खाने से खबर है, लालू इस बार नीतीश को सबक सिखाने के मूड में हैं। आरजेडी ने बड़े ही गुपचुप तरीके से सियासी गणित को साधने की जुगत शुरू कर दी है। सूत्रों के मुताबिक Lalu Yadav ने लगभग मन बना लिया है कि अगर नीतीश कुमार ने उन्हें फिर से बीच मझधार में छोड़ा तो वो चुप नहीं बैठेंगे, बल्कि हाथ से फिसलते सत्ता पर काबू पाने की कोशिश करेंगे। चर्चा है कि Lalu Yadav ने भी अपने करीबियों के बीच ये कह दिया है कि वो Tejashwi Yadav को राज्य का मुख्यमंत्री बनाकर ही रहेंगे। विधानसभा का सियासी गणित देखें तो ये दावे हवा हवाई नहीं लगेंगे। दरअसल बिहार विधानसभा का सियासी गुणागणित देखें तो विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या दो सौ तिरालीस है, जबकि बहुमत का आंकड़ा एक सौ बाईस है। आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है और इसके विधायकों की संख्या उन्यासी है, जबकि जेडीयू पैंतालीस, कांग्रेस उन्नीस, सीपीआईएल बारह, सीपीआईएम दो, सीपीएल दो, हम चार, एआईएमआईएम के पास एक, एक निर्दलीय सदस्य सत्ता पक्ष में है, जबकि विपक्षी एनडीए के घटक बीजेपी के अठहत्तर हैं।
ये तो फर्स्ट डे से चल रहा है, सरकार जिस दिन से बनी है उस दिन से ही चल रहा है ये बातें। लेकिन कई मंचों से आदरणीय उप मुख्यमंत्री जी ने स्पष्ट तौर पे कहा कि मैं इनके नेतृत्व में काम कर रहा हूं, मुझे कोई इच्छा नहीं है। जब काम इनके नेतृत्व में कर रहे हैं, जो काम करनी है उसको हम बिहार हित में करते जा रहे हैं। तो ये बात तो स्पष्ट तौर पे कह दी। और एक बात लिख लीजिए, जो लोग कयासों के बाजार को गर्म कर करके सरकार को अस्थिरता की बात कर रहे हैं, मुस्तैदी के साथ राष्ट्रीय जनता दल इस सरकार में काम कर रही है और अंगद की तरह पांव गड़ाए बैठी है। कोई भारतीय जनता पार्टी का कोई कुचक्र नहीं चलेगा। जो कुचक्र इसमें डालने की कोशिश करेंगे उनको यहां निराशा हाथ लगेगी, कुछ मिलने वाला नहीं है।
मतलब ये हुआ कि Lalu Yadav बड़ा उलटफेर कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें कांग्रेस और लेफ्ट का समर्थन है। ऐसे में विधानसभा में उनका आंकड़ा एक सौ उन्नीस तक पहुंच जाता है, जो कि बहुमत से सिर्फ चार कम है। सरकार बनाने के लिए दो सौ तिरालीस सीटों वाली विधानसभा में एक सौ बाईस विधायकों का समर्थन जरूरी है। यानी आरजेडी चार विधायकों का बंदोबस्त कर ले तो तेजस्वी सीएम बन जाएंगे। आरजेडी की रणनीति है कि अगर जेडीयू ने एनडीए के साथ जाने का फैसला किया तो उसके आठ दस विधायकों को अपने पाले में करके बाजी पलटने की कोशिश होगी। बता दें कि विधानसभा अध्यक्ष की कुर्सी Lalu Yadav की पार्टी के पास है। ऐसे में चर्चा ये है कि आरजेडी बहुत बड़ा खेल कर सकती है, तो इसमें चौंकाने वाली बात नहीं है।